Hello and welcome to the Knowledge Source. US President Donald Trump has presented Legion of Merit Award to the Prime Minister Modi. तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Legion of Merit अवार्ड क्या है, कौन-कौन से ऐसे क्राइटेरियाज हैं जिनके ऊपर ये दी जाती है, और इसके बाद इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे प्राइम मिनिस्टर मोदी को और कौन-कौन से ऐसे अवार्ड मिले हैं। तो ये सब कुछ इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमारे Telegram चैनल और Facebook चैनल से आके हमसे जुड़ सकते हैं, जिसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। सो देखिए, अभी प्रेसिडेंट donald trump ने ये Legion of Merit अवार्ड जो दिया है प्राइम मिनिस्टर narendra modi को, ये प्रेजेंट किया गया है। अगर मैं बात करूं Trump ने अगर इस Indian Prime Minister के अलावा Australian Prime Minister जो Scott Morrison है और former Japanese prime minister जो थे वो Shinzo Abe एबे, जो अभी उन्होंने अपने हेल्थ इशूज़ पे उन्होंने ये जो प्राइम मिनिस्टर से पद से वो इस्तीफा दे दिया था, तो उनको भी ये दिया गया है। सो ये कौन-कौन से बेसिस पे इनको दिया गया हम इसे भी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के लिए देख लीजिए कि ये जो अगर बात करूँ मैं Legion of Merit अवार्ड की, तो ये एक highest degree of chief commander award है जो कि specially head of state government को दिया जाता है। सो अगर मैं बात करूँ कि Legion of Merit मेडल क्या है, तो ये देखिए, ये जो मेडल जो स्टेब्लिश किया गया था वो जुलाई 20, 1942 को ये स्टैब्लिश किया गया था by the Congress of USA. So अगर मैं कांग्रेस बात कर रहा हूँ तो ये कांग्रेस का मतलब होता है पार्लियामेंट ऑफ the USA. सो ये जो अवार्ड है, ये award US military, foreign military members को दिया जाता है और पॉलिटिकल फिगर्स को दिया जाता है अगर वो मेरिटेरियस कंडक्ट और अपने परफॉर्मेंस जो कि आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, सर्विसेज या अचीवमेंट ऐसे you know produce करते हैं जो कि थ्रू आउट the world में इसको रिकॉग्नाइज किया जा सके, तो इस इन सब चीज़ के क्राइटेरियाज पे ये जो Legion of Merit मेडल ये अवार्ड किया जाता है और ये कि, किसी भी कंट्रीज़ के अगर बोलूँ मैं पॉलिटिकल फिगर्स को ये दिया जा सकता है। सो, अगर मैं बात करूँ इंडिया के लिए ये मेडल जो क्यों दिया गया है या फिर Australian Prime Minister को क्यों दिया गया है, तो देखिए अगर इंडिया के बारे में बात करूँ तो प्राइम मिनिस्टर मोदी का ये अवार्ड जो मिला है उनकी लीडरशिप क्वालिटीज़ को ध्यान में रखते हुए और उनके जो विजन थे जो कि वेरियस फ्रंट्स पे बहुत ही आगे बढ़ रहे हैं तेज़ी से, और उनके जो अचीवमेंट उन्होंने इमरजेंसी एक ग्लोबल लीडर की तरह काम किया है, जहाँ पे उनकी जो पावर, इंडिया की पावर और प्रेस्टीज भी आगे इम्प्रूव हुई है और इंडिया को एक, एक you know पूरे वर्ल्ड में एक रिकॉग्नाइज्ड फोर्स की तरह देखा जा रहा है। तो इस तरीके से एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जो इंडिया और यूएस के बीच में भी बिल्डअप हो रहा है, जिससे कि ग्लोबल चैलेंजेस को किस तरीके से हैंडल किया जा सके, डिफरेंट फ्रंट्स पे टेररिज्म हो गया या फिर क्लाइमेट इशूज़ हो गया, अल्दो क्लाइमेट इशूज़ पे donald trump के अनदर व्यूज़ थे। तो इस तरीके के सिनारियो जो यूएस और इंडिया के बायलैटरल रिलेशन में इंप्रूवमेंट हो रहे हैं, तो उनके नज़र ये देखते हुए जो ये Legion of Merit अवार्ड जो दिया गया है प्राइम मिनिस्टर मोदी को। अगर मैं बात करूँ Scott Morrison जो Australian Prime Minister हैं, उनको अगर बात करूँ तो उनकी जो लीडरशिप क्वालिटीज और, और एड्रेसिंग ग्लोबल चैलेंजेस की उनके जो इश्यूज थे या फिर कलेक्टिव सिक्योरिटी में उनकी जो एम है कि जो Indian Indo Pacific Indo Pacific region में peace and stable Indo Pacific region हो, तो इस तरीके के सिनेरियोज को देखते हुए स्कॉट मॉरिसन को ये अवार्ड दिया गया है। अगर Shinzo Abe जो former prime minister of Japan थे, तो उनको ये award Legion of Merit Japanese ये अवार्ड दिया गया था कि उनका जो मेन मकसद था कि इंडो पैसिफिक जो रीजन है वो फ्री स्टेबल हो और कोई इंक्रोचमेंट ना हो, स्पेशली अगर चाइनाज के फ्रंट के देखते हुए। तो इस तरीके के विजन को देखते हुए ये अवार्ड दिया गया है प्राइम मिनिस्टर ऑफ जापान, इसके बाद prime minister of Scott Morrison जो ऑस्ट्रेलिया के हैं, और इसके बाद prime minister of India Modi ji. तो इस तरीके के ये अवार्ड दिए गए हैं। अगर बात करूं मैं कि कौन कौन से ऐसे इश्यूज हैं जिसपे इंडिया और यूएसए अभी भी शेयर कॉमन विजन शेयर करता है और इनके जो बायलैटरल रिलेशन है उस कॉमन इंटरेस्ट पे भी वर्क कर रहा है, तो देखिए इंडिया और यूएस के जो प्रेजेंट शेयरिंग कॉमन विजन जो है ग्राउंड कॉमन ग्राउंड में बोलूं, वो बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रहा है और उनकी जो डाइवर्सिफिकेशन की सोच है और स्ट्रेटेजिक कॉपरेशन कॉपरेशन हो रही है दोनों कंट्रीज के बीच में और उसको आगे ले जाने के बढ़ाने की बात है। लेकिन अभी के लिए अगर आप देखें कौन कौन से ऐसे शेयर्ड ग्राउंड है जहाँ पे इंडिया और यूएसए कॉमन इंटरेस्ट शेयर करता है, तो देखिए इमिग्रेशन पे इंडिया और यूएसए कॉमन ग्राउंड शेयर करता है। रेडिकल इस्लामिक टेरर को कैसे रिड्यूस किया जाए और उनको कैसे आगे ना बढ़ने दिया जाए, तो इस तरीके के सिनेरियोज पे इंडिया यूएस एक बेसिक फ्रंट शेयर करता है। ट्रेड नेगोशिएशंस में भी इंडिया कहीं कई हद तक मैं बोलूँ अराउंड फिफ्टी परसेंट तक तो ये ट्रेड नेगोशिएशंस में या ट्रेड के फ्रंट पे इंडिया और कॉमन इंडिया और यूएसए कॉमन ग्राउंड शेयर करता है। अल्दो अगर देखें हम यूएस के अभी जो अभी ऑनगोइंग प्रेसिडेंट जो है donald trump, उनका मानना था कि जो ट्रेड प्रोटेक्शनिज्म की पॉलिसी थी उनको थोड़ा आगे बढ़ाया था, लेकिन इंडिया की जो कॉमन ग्राउंड हमेशा से रही है कि जो ट्रेड जो है वो बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के ये मूव होनी चाहिए। तो इस तरीके के सिनारियो जो जहाँ पे इंडिया और यूएसए अभी you know अगर बोलूँ कॉमन ग्राउंड शेयर कर रहा है और इसको आगे ले जाने की बढ़ाने की जरूरत है ताकि जो पूरे वर्ल्ड को इससे हेल्प मिल सके। सो, अभी हम देख लेते हैं कि along with the merit of honour जो अभी दिया गया है यूएस में, तो ये Legion of Merit अवार्ड के अलावा कौन कौन से ऐसे अवार्ड हैं जो प्राइम मिनिस्टर मोदी को मिला है। देखिए अगर बात करूं मैं जैद मेडल जो है ये यूएई के द्वारा दिया गया था दो हज़ार उन्नीस में। इनका जो मेन मकसद था कि ये अवार्ड दिया गया था क्योंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी ने पाइवटल रोल प्ले किया था in strengthening the ties between India and UAE, so United Arab अमीरात के द्वारा गया था। इसके बाद आता है first ever Philip Kotler presidential award, ये दिया गया था जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी को, उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था in economic and social technological advances. इसके बाद सिउल प्राइज दिया गया था यह साउथ कोरिया के द्वारा। इसमें जो था प्राइम मिनिस्टर मोदी के ग्रोथ को देखते हुए कि उनके जो कंट्रीब्यूशंस थे to the growth of India and global economics, तो इसके लिए दिया गया था। इसके बाद UN champions of earth award UNEP के द्वारा दिया जाता है, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा। इसमें जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी थे उन्होंने पायनियरिंग वर्क किया था in champions of international solar alliance, और उनका जो विजन है कि जो सोलर अलायंस की कॉन्सेप्ट है वह पूरे कंट्रीज में या फिर पूरे वर्ल्ड में इसको फैलाने की जरूरत है, ताकि एक सस्टेनेबल इन्वायरमेंट की हम बात जो है उसको एक दिन लेटर इन स्पिरिट भी अडॉप्ट कर सकें। इसके बाद grand collar award state of the Palestine, ये पैलेस्टाइन के द्वारा दिया गया था for his contribution in promoting the relation between India and Palestine in 2018, 2018 में, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं आमिर अब्दुल्ला खान अवार्ड। ये इनॉग्रेशन जो किया गया था landmark between Afghanistan and India. So अगर आप देखें अफगानिस्तान और इंडिया, जो इंडिया है अफगानिस्तान को एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर मानता है और उनके ग्रोथ में हमेशा खड़ा रहता है कोई भी मुसीबत में, तो इसके मद्देनजर देखते हुए ये अवार्ड दिया गया था फ्रॉम अफगानिस्तान। इसके बाद किंग अब्दुल्ला शाह अवार्ड ये दिया गया था, अगर बात करूँ ये अवार्ड दिया गया था सऊदी अरेबिया के द्वारा, और इसमें जो मेन मकसद था कि इंडिया ने स्ट्रेंथ इंडिया वर्क किया था for strengthening the bilateral ties between India and Saudi Arabia. फिर order of Saint Andrew the Apostle award, ये बेसिकली रसिया के द्वारा दिया गया था for promoting social and privilege strategic partnership between India and Russia. तो ये कुछ अवार्ड्स हैं जिनको आपको याद रखना है कि कौन कौन से अवार्ड किसके द्वारा दिया गया था। So that's it for today. मैं आशा करता हूं कि इस सेशन में आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। So thank you as always for joining.